एफिशेंट मार्केट हाइपोथिसेज जिसको हम शॉट में EMH भी बोलते हैं तो यह इस वीडियो में हम डिस्टस करने वाले हैं आज नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सोनु सिंग और आप देख रहे हैं सोनु सिंग पीपीटी वाले तो लास्त देखने आप इस वीडियो को ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ भाओ और बहुत सारे एक्जांपल से साथ हम डिस्टस करेंगे जितना हार्ड यह टॉपिक आपको पढ़ने में लगता है उतना हार्ड आपको यह वीडियो देखने के बाद नहीं लगेगा आप बोलोगे यह था गया यह बिसी लिमिटेड ठीक है और मान लो कि पिछले साल अभी जो 2021 गया है उसमें उसके कोई एक पॉजिटिव नियूज आई थी और अभी 2025 में स्टार्टिंग में ही उसके कोई एक नेगटिव नियूज आ गई तो यहापे दो नियूज है और दोनो नियूज पबलिक के पास जैसी नियूज आई थी नियूज में आ गई थी नियूज चैनल ने वो नियूज दिखाती थी एक्जामपल मान लो कोई थी ठीक है तो जो पॉजिटिव नियूज आई होगी तो उस कंपनी का शेयर मार्केट और अब्रस सी बात है कि बढ़ा होगा पॉजिटिव अब्रस को एक्वाइर किया हो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स वगेरे लिए हो है ना तो इस सारी पॉजिटिव नियूज है जिसकी वज़े से उस कंपनी का जो मार्केट शेयर है वो बढ़ रहा है ठीक है तो पॉजिटिव नियूज से उसका शेयर बढ़ रहा है ऑन दी अपनी लिस्टेड है मार्केट में उनका प्राइस जो है वो फेयर प्राइस पे लिस्टेड है और जैसे ही कोई नियूज आती है जैसे ही कुछ प्रतिक्रिया होती है जो भी बायर सेलर्स वो करते हैं तो मार्केट बढ़ता है या घटता है ठीक है कन्फ्यूज नहीं होना आगे थोड़ा सा पढ़ते हैं एक तिम क्लियर हो जाएगा आपको तो efficient market क्या होता है efficient market mean a market in which share price follow an independent path मतलब ये कहा गया है कि efficient market एक ऐसा market है जिसके अंदर जो share price है किसी भी company का वो एक independent path follow करता है मतलब उसका जो पहले का price है ना जैसे मालो आज किसी company का share price है 102 रुपे तो ये जो share price है वो decide उसके पहले वाले share price से नहीं हुआ है ठीक है अगर कल उसका price 99 था या उससे पहले 80 था तो वो decide नहीं करेगा कि आज उसका price क्या है या आने वाले future में उसका price क्या होगा जो price होगा वो influence होगा हमेशा demand और supplies है कि कितने लोग उस चीज़ को खरीद रहे हैं और कितने लोग उस चीज़ को बेचना चाते हैं उसके हिसाब से जो share price है वो decide होता है या influence होता है और क्या लिखा गया इसके बारे में market efficiency refers to the degree to which market prices reflect all available relevant information अब company में कुछ भी हो रहा हो जैसे मैंने starting में example बताया था कि company में अगर positive news आ रही है negative news आ रही है कुछ भी changes हो रहे है company में कुछ भी projects ले रहे है ये company तो सारी जो information है आपको उसके market price में देख जाएगा अगर market price बढ़ रहा है तो जरूर company ने कुछ ना कुछ अच्छा किया होगा और market price घट रहा है तो जरूर कुछ ना कुछ गलत किया होगा या losses वखे रहा किया होंगे in card ठीक है if markets are efficient then all information is already incorporated into prices ठीक है अगर वो market efficient है तभी जो information है वो जो prices जो market का share price है या जो भी company का share price है उसमें दीखेंगे अगर market efficient है तो and there is no way to beat the market because there are no undervalued और overvalued securities available और कोई भी ऐसा जरिया नहीं है जिसके तहत आप market का फायदा उठा सको कि यहां भाई यह undervalued security यह undervalued share है इसको खरीद लो अब इसका price कम है और मेरे को पता है भाई आने वाले time में इसका price बढ़ जाएगा तो undervalued और overvalued कुछे नहीं है market में इस theory के हिसाब से बता रहो में यह चीज़ ठीक है इसलिए कोई भी market को beat नहीं कर सकता कोई भी market का फायदा नहीं उठा सकता तो यह तो होता है efficient market अब क्या होता है हमारा जो topic है वो efficient market hypothesis efficient market आप समझगे क्या होता है कि कोई भी company है उसकी information उसके जो share prices उसमें देख जाती है अगर वो बढ़ रहा है या घट रहा है तो उसमें hypothesis का मतलब होता है कोई भी एक ऐसी theory या कोई भी एक ऐसी assumption जो सच भी हो सकती है सच नहीं भी हो सकती है ठीक है मतलब मान लेना एक तरह से कल्पना कर लेना वो होता hypothesis और इसको हम efficient market theory भी बोलते है और यह जो theory यह दी गई थी Eugene Pharma ने या Eugene Pharma के द्वारा दी गई थी 1970 में उससे हमें कुछ मतलब नहीं है हमें तो वही पढ़ना है और यह theory समझने है क्या होता है EMH मतलब efficient market hypothesis is based on the fundamental that market are efficient and price make an independent movement in these market ठीक है अभी तक हम यही पढ़ते वारे इसके अंतरकत market तो जब से पहले आपका efficient होना ही चाहिए और जो price का movement है वो independent movement होना चाहिए past prices पर dependent नहीं रहना चाहिए It is also called as random walk hypothesis Random walk hypothesis मतलब क्या हो गया कि इसको random walk hypothesis भी बोला जाता है क्यों बोला जाता है मतलब कुल मिलाके आना बात यही है कि आप जो आने वाले prices है ना जो कोई company listed है share market में उनके आने वाले जो future prices है जो future trend है वो आप पहले से predict नहीं कर सकते है ठीक है future क्योंकि uncertain होता है future में आपको पता नहीं है क्या होने वाला है तो efficient market hypothesis theory हमें यही कहती है कि जो prediction है वो नहीं कर सकते है आप accurate नहीं हो सकते market की अगर production कर रहे हो तो और क्या लिखा गया इसके बारे में EMH is an investment theory which suggests that prices of financial instruments reflect all available market information financial instruments यहां पर shares आप है share जो भी होते है या stocks बोल सकते हो आपने तो EMH एक investment theory है जो हमें यह बताती है जो भी prices है न जो भी stock है उनके prices है वो reflect कर रहे हैं जो भी market information available है पबलिक के पास जितनी information है उस company की उसके हिसाब से उसके prices है पबलिक के पास information आएगी पबलिक क्या करेगी रियाक करेगी या तो खरीदेगी उसका stock या बेचेगी उस हिसाब से उसके prices उपर जाएंगे या तो नीचे जाएंगे ठीक है समझ रहे हो गया आप Hence investors cannot have an edge over each other by analyzing the stock and adopting different market timing strategies तो इसलिए ये कहा जा सकता है कि हाँ इन्फोर्मेशन तो पबलिक के पास है तो कुछ investors ऐसे फायदा नहीं उठा सकते हैं stock market का ठीक है इस theory के हिसाब से बोला जा रहा है ये सच हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है तो इस theory के हिसाब से ये बोला जा रहा है कि जो investors है वो market का फायदा नहीं उठा सकते हैं भाई analyze करके कि हाँ पहले इस stock का यह यह performance रही है तो आने वाले समय में यह performance रहेगी उससे आपसे वो फायदा नहीं उठा सकते है different market timing strategies यूज करके फायदा नहीं उठा सकते हैं तो जैसे कि मैंने बताया था कि कुल मिला के इसका बात यही है कि आप predict नहीं कर सकते है future price तो इस वजह से अगर आप predict नहीं कर सकते हैं तो आप market में फायदा नहीं उठा सकते हैं कि हाँ भाई अभी invest कर दो आगे में पताय जा होंगे उतना जादा आपको profit मिल सकता है ठीक है तो इस theory के सबसे भाई एक ही आपका तरीका है कि आप high returns ले सकते हो जब आप high risk लोगे ठीक है अगर आप high risk लेते हो ज़्यादा पैसा डालोगे या बढ़ते वे market में डालोगे या जो भी चीज़े हैं तभी आपको high returns मिल सक जाती है और जो भी fundamental analysis है technical analysis है वो short term में चल जाती है लेकिन long term में अगर कोई सोचे कि हाँ मैं consistent ऐसे profit बनाता जाओगा एक तो साल तक तीन साल तक तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती है तो ये था efficient market hypothesis अब देख लेते हैं कितने तरीके की efficient market hypothesis हो सकती है तो सबसे पहला form ह और जैसे जैसे ये तरीके बढ़ते रहेंगे जैसे कि second हम पढ़ेंगे third पढ़ेंगे वैसे वैसे ये unrealistic होती जाएगी सबसे पहला आपको लगेगा कि हाँ वह रियल चीज़ बोल रहा है ये चीज़ हो सकती है लेकिन अब second पढ़ो तो आपको धुरे देर आपसे भरोसा उ hypothesis के the weak form of EMH implies that technical trading strategies cannot provide consistent access return because past price performance cannot predict future price actions that will be based on new information तो EMH के weak form के इसाब से ये कहा जाता है कि जो technical trading है नहीं या जो technical analysis है जिसमें हम जो stock है या जो share है उसके previous prices के basis पे उसके future को predict करने ही कोशिच कर रहे हैं तो weak form में ये चीज़ नहीं चलती है वो बोलता है कि हाँ जो previous prices है न वो previous ही है जो past data है वो past data ही है उसके basis पे आप future को predict नहीं कर सकते हो on a long run long run की बात हो रही है इस पूरी theory में ठीक है तो long run में अगर long term में आपको returns चाहिए तो आप past performance के basis पे return नहीं ले सकते क्यों leaves open the possibility that fundamental analysis may provide a means of outperforming the overall market average return on investment ठीक है लेकिन week form में ये भी बताया गया कि technical analysis से नहीं हो सकता कुछ ठीक है past वाले चीज़ हम नहीं करेंगे लेकिन अगर आप fundamental analysis करते हो company की balance sheet वगयरा देखते हो उसके reports वगयरा देखते हो तो आपको मतलब कुछ ना कुछ मिल सकता है महापर उसकी basis पर आप क्या कर सकते हो अपने decisions ले सकते हो तो week form में तो ये बताया गया है कि technical analysis बिलकुल फालतू चीज है fundamental analysis आप यूज कर सकते हो second होता है semi strong form ठीक है ये पूरी strong नहीं है semi strong है ये थोड़ी सी unrealistic लगेगी the semi strong form of the theory dismisses the usefulness of both technical and fundamental analysis तो पहले वाले में technical को भाई बिलकुल value ने दी थी कि technical तो करो ही मत इस वाले में बोल रहे है कि technical भी मत करो और fundamental भी मत करो कि technical पास data से आप नहीं predict कर सकते future और fundamental analysis कि company की जो भी balance sheet है reports है जो भी चीज़े है अगर आपके पास वो available है जो भी public information company share करती है अगर आपके पास वो available है तो आपके जैसे जो और investors है उनके पास भी तो available है तो आप उसमे advantage नहीं ले सकते हो ठीक है और investors की तरह है जो सबको मिलेगा वही है आपको मिलेगा उस चीज़ से ठीक है तो यह वाली theory यह वाली form यही कहती है कि आप technical analysis करके या report वगयरा देखके या जो भी कह सकते है balance sheet वगयरा देखके company की financial statement वगयरा देखके आप advantage नहीं ले सकते share market में ठीक है और investors के जादा price adjust quickly to any new public information that becomes available ठीक है जो भी public information मिलती है company की side से कुछ भी information उनके reports हो सकते हैं उनके quarterly results हो सकते हैं उसके हिसाब से price adjust हो जाता है seconds में adjust हो जाता है जैसे अगर share market अब ही open है और company का कोई result आ गया भाही आप देखते रह जाओगे seconds और mintो में जो price open नहीं हो स is incapable of having any predictive power about future price movement ठीक है तो fundamental analysis करके या company के जो भी public documents और देखके आप future का prediction नहीं कर सकते हो ठीक है थोड़ा सा unrealistic लगा क्योंकि आजकल तो जो investors है वो यहीं कर रहे हैं या तो pass data देख रहे हैं या company की जो भी चीज़े हैं वो देखके invest करते हैं तो थोड़ा सा unrealistic अभी तीसरा वा है यह EMH की according to the strong form of the EMH not even insider knowledge can give investors a predictive edge that will enable them to consistently generate returns that outperform the overall market average कहने का मतलब समझते हो कि इस वाली form के हिसाब से अगर insider कोई बंदा कोई information leak भी कर देना तभी भी आप advantage नहीं ले सकते हैं यह बहुत जादा मतलब unrealistic होता है लेकिन क्यों होता है क्योंकि मतलब अगर insider में किसी को भी महलूब कोई company के बारे में एक inside knowledge पता है या inside information पता है अगर वो बाहर वो information leak करता है तो वो किसको leak करेगा वो अपने relatives को leak कर सकता है या किसी को पास भी कर सकता है या खुद वो invest कर सकता है तो कही ना कहीं से वो तो शॉर्ट टम में तो आप यह चीज कर सकते हो, जो कि इल्लीगल है इंडिया में वैसे तो, कि इंसाइडर ट्रेडिंग वगएरा है, इल्लीगल है, कि कोई अंदर का बंद आपको इंफोर्मेशन दे रहा है, उसके बेसिस पर आप कुछ एक्शन वगएरा ले रहे हो, तो पर यह यह फॉर्म यह कहती है, कि जो श्टॉक के प्रायसज होते है नौ, एक्सचेंज पे वो private और public दोनों information के basis पे reflect होते हैं इस इंक्लूट अल publicly available information बोथ historical and new और current as well as insider information और जो भी public और private information होती है उसमें public में जो भी information है जैसे कि historical data हो गया new data हो गया current data हो गया और insider information जो private है जो public के साथ share नहीं हुई वो भी अगर होती है किसी के पास तभी भी price होती है adjust हो जाता है और उसमें कोई advantage नहीं ले सकता जो की नहीं होता है ठीक है अगर कोई private information है जो company ने बाहर share ही नहीं करी है तो कैसे वो share का price होती है आप से change हो जाएगा हां long run में हो सकता है अगर वो कल को leak होती है information यह कुछ भी लेकिन short term में नहीं हो सकता तो इसलिए बोला जाता है जो week वाली form होती है जो first वाला form का वो सबसे ज्यादा realistic होती है वो चीज़ मानी जा सकती है कि आप past data देखके future data predict नहीं कर सकते हो second वाली थोड़ी थोड़ी मानी जाती है कि हाँ भाई आप past data देखके future data predict नहीं कर सकते है लेकिन अगर आप company के documents वगयरा देखोगे उनके financial results वगयरा देखो तो उसके इसाब से आप क्या कर सकते हो अंताजा लगा सकते हो कि आने वाली time में यह company कैसा करेगी और इस वाली form क यह साथ से तो भगवान ही माले क्या कि मतलब यह कह रहा है कि public information भी नहीं private information भी नहीं यह इसका मतलब ही है नहीं इस वाली form का कि आप predict कर ही नहीं सकते है कुछ कर लो एड़ी चोटी कर दो लगा लो predict नहीं कर सकते है prices को जो future में होने वाले है ठीक है तो यह unrealistic होती है और आपको वीडियो समझ में आई होगी और इतना confusing नहीं था यह topic बहुत easily समझ में आगया होगा तो अगर कोई भी doubt है कोई भी दिखकत है कोई भी प्रिशान है नीचे comment section में लिखना ना पूले और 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 प्लीज लाइक कर देना है वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज ल को support किया था तो मिलते आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए good bye take care have a nice day